हेलो दोस्तों, आज हम एक एस्टेरोइड के बारे में जानेंगे जिसका अन्य ग्रहों के जैसा ही उपग्रह है। लगभग इकतीस दशमलव चार किलोमीटर व्यास का ये एस्टेरोइड है दो सौ तैंतालीस ida. महाकाश में दो सौ तैंतालीस ida सबसे पहला एस्टेरोइड था जिसका कोई अपना चंद्रमा भी है। मंगल और जुपिटर के बीच बना एक ऑर्बिट में घूम रहा ये एस्टेरोइड एक अनियमित आकार का लंबा सा एस टाइप एस्टेरोइड है। इसे पहली बार उनतीस सितंबर अठारह सौ चौरासी में एक ऑस्ट्रियन खगोलविद johann palisa के द्वारा खोज किया गया था। दोस्तों, इस अनोखे एस्टेरोइड के आकार, इसमें बने गड्ढे और इसके चारों ओर घूम रहा उपग्रह के बारे में कुछ और भी बातें हैं जिनको सुनने के बाद सच में आप बहुत कुछ जान पाओगे। तो चलिए शुरू करते हैं दो सौ तैंतालीस ida का ये सफ़र। ग्रीक माइथोलॉजी के अनुसार ida एक अप्सरा है, मगर एस्टेरोइड का नाम वियना के एक उद्योगपति मॉरिस वॉन कुफनर के द्वारा रखा गया था। विख्यात खगोलविद johann palisa जब vienna observatory में महाकाश में अध्ययन कर रहे थे, तब उन्होंने वहां पे रहते वक्त अठारह सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ तेईस तक एक सौ बाईस एस्टेरॉयडों को खोज पाए थे और उनमें से ही एक है ida. दो सौ तैंतालीस ida मंगल और जुपिटर के बीच में घूम रहे बड़े बड़े एस्टेरोइड से बने कई क्षुद्र परिवारों में से एक परिवार का हिस्सा है, जिसे कोरोनिस फैमिली बोला जाता है। आज हम ida के बारे में जितना विस्तार से जानते हैं, उसके पीछे अगर किसी चीज़ का सबसे बड़ा योगदान रहा है तो वो है गैलीलियो स्पेसक्राफ्ट। अठारह अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी में स्पेस शटल अटलांटिस के द्वारा गैलीलियो को महाकाश में भेजा गया। उन्नीस सौ तिरानवे में गैलीलियो स्पेसक्राफ्ट जब जुपिटर के ओर जा रहा था, तब उसके कैमरे में ida और उसके चारों ओर घूम रहे dactyl का पता लगा। एक एस्टेरोइड का भी चंद्रमा हो सकता है, ये पहली बार खगोलविदों को मालूम चला। हालांकि गैलीलियो ने dactyl से दस हज़ार आठ सौ सत्तर किलोमीटर दूर रहते ही उन्नीस सौ तिरानवे में इमेजेस लिए, लेकिन गैलीलियो के द्वारा भेजे गए तस्वीरों को ध्यान से देखने के बाद सत्रह फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे को गैलीलियो मिशन से जुड़े एक सदस्य एन हार्च ने dactyl का प्रमाण दिया। दोस्तों, दो सौ तैंतालीस ida एक अनियमित आकार का एस्टेरोइड है जिसका लंबाई अपने चौड़ाई से लगभग दो दशमलव तीन पाँच गुना ज़्यादा है। इसके सतह के ऊपर ज़्यादातर धूल, बड़े बड़े चट्टान या फिर पत्थरों के टुकड़ों से भरा है और इसका सतह कुछ सिलिकेट मिनरल्स जैसे कि ओलिवाइन एवं पायरोक्सिन से बना है। पचास से सौ मीटर तक मोटाई वाले बड़े बड़े चट्टानों के टुकड़े होने के कारण दो सौ तैंतालीस ida का सतह समान नहीं होता, बल्कि अनेक खाई और गड्ढे से भरे पड़े हैं। इन गड्ढों में से कुछ गड्ढों का नाम भी दिया गया है, जैसे कि आजुरा और छऊ कोउतियन। एक एस टाइप वाला एस्टेरोइड ida का द्रव्यमान तीन पॉइंट छह पाँच एवं चार पॉइंट नौ नौ into ten to the power sixteen kilogram के बीच रहता है।
दो सौ तैंतालीस ida का सतह का तापमात्रा आपको जमा देने के लिए काफ़ी है, क्योंकि एस्टेरोइड के सतह में temperature minus seventy three degree Celsius है। ida के अद्भुत आकार के कारण इसे देखकर दो अलग हिस्सों को जोड़कर बना गया है लगता है। इसी के हेतु इसे दो प्रांतों में विभाजित किया गया, जहां रीजियन वन में दो चोटियां हैं, चालीस किलोमीटर लंबा टाउनसेंड दोरसुम एवं वियना रिजियो। दूसरी ओर रीजियन दो में ज़्यादातर हिस्सा नालियों से भरा है, जो कि सौ मीटर तक चौड़ा और चार किलोमीटर तक लंबा है। हमारे पृथ्वी को अपने एक्सिस में एक चक्कर घूमने में करीब चौबीस घंटे का समय लगता है, लेकिन ida को सिर्फ चार दशमलव छह तीन घंटा समय लगता है। मगर ida सूरज से एवरेज दो दशमलव आठ छह दो ए यू दूरी में रहकर चक्कर लगाता है, जबकि सूरज का एक चक्कर लगाने में उसे चार दशमलव आठ चार शून्य आठ नौ साल का समय लगता है। मगर ida का चंद्रमा dactyl ida के परिक्रमा पथ के उल्टा और घूमता है, जहां dactyl को ida का एक चक्कर लगाने में बीस घंटे का समय लगता है। dactyl ida के तरफ आठ डिग्री झुकाव के साथ और मिनिमम पैंसठ किलोमीटर दूरी बनाए रख के ida का दस मीटर पर सेकंड के हिसाब से चक्कर लगाता है। कोरोनिस परिवार के दो बड़े टुकड़ों के बीच आपस में टकराव के कारण ida और dactyl का उत्पन्न हुआ है तथा दोनों का तापमान भी समान है। मगर मजे की बात ida के मध्याकर्षण बल में छुपा हुआ है। असल में ida का ग्रेविटेशनल फोर्स बहुत ही कम है। ida में मौजूद ग्रेविटेशनल फील्ड उसके सतह में शून्य दशमलव तीन से एक पॉइंट एक सेंटीमीटर पर सेकंड स्क्वायर का त्वरण पैदा करता है। मतलब कोई भी एस्टेरोइड वहां पे जाके सिर्फ छलांग लगाते हुए एक छोर से दूसरे छोर आराम से पहुंच जाएगा। दो सौ तैंतालीस ida तथा उसका चंद्रमा dactyl बहुत ही रोमांचपूर्ण विषय है, जिसका असली मजा सिर्फ महाकाश विज्ञान में रुचि रखने वाले वैज्ञानिकों के सिवा कोई और बेहतर नहीं रख पाएगा। लेकिन आप अभी कहीं मत जाइए, जाने से पहले ida का ये एपिसोड कैसा लगा वो ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ साथ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अगले एपिसोड में। धन्यवाद।